बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस लेक्चर के अंदर जो चीज़ हम देखने वाले हैं वो है Plotly के साथ जियो मैप्स कैसे बनाए जाते हैं। और जियो मैप्स बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है and within few lines of code आप इसे बना सकते हैं यूजिंग Plotly. कैसे, अभी मैं आपके सामने स्क्रीन शेयर करता हूँ। As you can see here कि इस तरह का प्लॉट हम बनाने वाले हैं और आपको मैं बताने वाला हूँ using the data set from World Bank, जो हमारे पिछले कोडिंग नाइट के अंदर भी हमने यूज़ किया था। So similar kind of data set हम फेच करेंगे और उस डेटा सेट के ऊपर हम Plotly से इस तरह का कोरोपैथ प्लेथ प्लॉट जो है वो बनाएंगे। ये प्लॉट क्या होता है, आपको पॉपुलेशन शो करवाता है डिफरेंट चीज़ों की, या आप मैप कर सकते हैं किसी भी चीज़ को ऑन गूगल मैप, या आप कह सकते हैं कि गूगल का जो अर्थ मैप होता है वैसे वाले मैप पे, या आप कह सकते हैं कि दुनिया का जो मैप है उस मैप के ऊपर कैसे आप इसको शो करवा सकते हैं। तो पहला काम हमने क्या करना होता है, सबसे पहले हमने ये वाली लाइब्रेरीज जो है इन्हें इंपोर्ट करना है, pandas, numpy, matplotlib, seaborn, W B data, date and time and Plotly. ये चार में से सिर्फ ऊपर वाली मैं यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन ये तीन मैं इस वजह से कर रहा हूँ क्योंकि जब आप बड़ा प्रोजेक्ट करते हैं तो you need these libraries, ठीक है। सो इस वजह से मैं इसको हर दफ़ा मेरी प्रैक्टिस के अंदर है कि मैं इसको ऐड करता हूँ, जस्ट फॉर द फैक्ट कि जब भी मैं नोटबुक बनाऊँगा I will not only use one library और the other one but several libraries together. इस वजह से आप देखेंगे कि प्रैक्टिस के अंदर मैं इन्हें यूज़ करता हूँ। Of course you can remove these और आपका प्लॉट बन जाएगा, but it's totally up to you. W B data जो है ये वर्ल्ड बैंक के डेटा की एक ए पी आई के थ्रू आप इसे फेच करते हैं। डब्ल्यू बी डेटा एक Python पैकेज है जिसके थ्रू आप डेटा वर्ल्ड बैंक के डेटा सेट से लेके आते हैं। और वर्ल्ड बैंक का डेटा अगर आप देखें तो ये वर्ल्ड बैंक की वेबसाइट है। वर्ल्ड बैंक के अंदर जो डेटा बैंक है ये इस डेटा बैंक से आपको डेटा जो है वो फेच करके देगा, ठीक है। So this is how we are going to do. मैं यहाँ पे डेट एंड टाइम मैंने इस वजह से बुलाया है क्योंकि इसके थ्रू हम चेक करेंगे कि किस डेट का डेटा हमें चाहिए, ठीक है। And then at the end Plotly से हम उसे प्लॉट करेंगे। डेटा फेच करना था तो मैंने यहाँ पे सिर्फ इस वजह से W B data and pandas लिखा because I need only these two libraries to do this line of codes जो यहाँ पे यूज़ होंगी। Of course you can actually delete this but it's totally up to you. अगर आप इसी कोड को कॉपी कर लें then it will be working fine. Indicator जो है हमारे पास S P dot population dot total, यानी कि टोटल पॉपुलेशन का हमने डेटा लेना है फ्रॉम वर्ल्ड बैंक। सिर्फ टोटल पॉपुलेशन मैंने लिखी है यहाँ पे। We can also add multiple factors और उनकी बेस पे भी देख सकते हैं, लेकिन सिर्फ टोटल पॉपुलेशन से स्टार्ट करते हैं। कंट्रीज़ हमने पिछले लेक्चर्स के अंदर ये पांच डिफाइन किए थे, मैं इनको भी डिफाइन कर सकता हूँ, इनके बगैर भी देख सकता हूँ। So we don't need the countries here. इस वजह से मैं यहाँ से कंट्री का जो ये वाला एक कॉलम है इसको मैं रिमूव कर देता हूँ ताकि हमारे पास पूरी दुनिया का डेटा है, ठीक है, नॉट ओनली सिर्फ दीज फाइव कंट्रीज़। अगर आप इन फाइव कंट्रीज़ का लेंगे, Afghanistan, Pakistan, India, Bangladesh and Sri Lanka, then we will have five countries, otherwise we will have all the countries like this. Then इनका इंडेक्स जो है वो रीसेट कर देंगे हम, एंड देन पहला कॉलम होगा कंट्री का, दूसरा डेट ईयर का, ठीक है, और तीसरा ऑफ कोर्स हमारे पास टोटल पॉपुलेशन का होगा जो हमने यहाँ पे इंडिकेटर के अंदर टोटल पॉपुलेशन सेट कर दिया।
देन हम डेटा को इंश्योर करेंगे कि वो डेटा जो है वो उसका जो ईयर का कॉलम है वो न्यूमेरिक हो, ठीक है। यूजुअली ये होता है कि वो न्यूमेरिक नहीं होता and we need to convert that into numeric. जैसे कल मैंने आपको दिखाया था कि उसके अंदर ब्रैकेट्स और कुछ और चीज़ें लिखी होती हैं, इस वजह से we need that as a numeric. Numeric होगा तो ये फैक्टर की फॉर्म में होगा, इस वजह से इसको कन्वर्ट कर रहे हैं। देन यहाँ से आप रेंज डिफाइन करते हैं कि किस साल का डेटा चाहिए। मुझे सिर्फ 2023 का डेटा चाहिए अभी के लिए, ठीक है। सो 2023 का डेटा जो है मैं इस तरीके से यहाँ पे प्रिंट कर सकता हूँ। अगर मुझे 2023 का नहीं चाहिए, मुझे एक रेंज चाहिए, so I can do like this as well. मैं इसे कॉपी करता हूँ, यहाँ से मैं कह देता हूँ कि less than and equal to 2023, और यहाँ पे मैं इसके बाद सिंपली क्या कर सकता हूँ, and and greater than equal to 1960। So 1960 से 2023 का डेटा हमारे पास आ जाएगा। मैं डेटा को डी एफ हेड करता हूँ, मैंने सेव नहीं किया डेटा, मैंने सिर्फ नाम लिखा है, जस्ट कमेंट आउट किया है कि सिर्फ आप डेटा को पहले चेक कर लें। मैं इसको रन करता हूँ and the data is here. यहाँ पे मेरे पास डेटा मौजूद है 2023, 22, 21, 20, 19, मल्टीपल डेटा सेट्स मेरे पास मौजूद हैं। हर साल का डेटा मेरे पास आ गया और ये डी एफ के अंदर यहाँ पे स्टोर हो चुका है, ठीक है। आप डी एफ हेड की बजाय इसको डी एफ सैम्पल भी कर सकते हैं, just to have an idea कि आपका सैम्पल कैसा नज़र आता है। So this will give me multiple things. अब देखिएगा, पहले डेटा और था, अब और है, चेक करें, समझ आ रही है क्यों ऐसा है? क्योंकि हमने सैम्पल यहाँ पे दे दिया। अगर हम यहाँ पे रैंडम स्टेट ज़ीरो करते हैं, लेट्स सी नाउ क्या हो रहा है, बार बार वही डेटा आ रहा है, क्योंकि जो इस रैंडम स्टेट पे डेटा आ गया वही रहना है। अगर मैं इसको टेन करता हूँ, ये टेन पे आ गया, ये यही रहना है, ठीक है। So this is how random state works. So usually मैं क्या करता होता हूँ यहाँ पे, अच्छा साइंटिस्ट जो है ना, data scientist, वो बड़े फ़नी हैं इस मामले में, हमेशा फोर्टी टू लिख देते हैं। आप machine learning के एल्गोरिथम में रैंडम स्टेट फोर्टी टू देखेंगे, ठीक है। और इसके पीछे रीज़न क्या है, you have to find it out. Google पे आप जाके देखेंगे तो आपको मज़ा आएगा उसको पढ़ने के लिए, क्योंकि जिसने फर्स्ट टाइम यूज़ की थी उसने फोर्टी टू लिखा, सभी अब फोर्टी टू यूज़ करते रहते हैं, रैंडम स्टेट फोर्टी टू या टेन या twenty, whatever the number is, but the meaning जो है वो आपका डेटा एक दफ़ा जो आ गया वही रहेगा। ये डेटा मेरे पास आ गया, ठीक है। अब ये डेटा किस तरीके से है यहाँ पे मैं देख पा रहा हूँ। अब मैं इस डेटा को डी एफ डॉट इन्फो के थ्रू मैं चेक कर लेता हूँ कि डेटा क्या है। ये मेरा डेटा है, country, year and total population का, ऑब्जेक्ट, इंटीजर एंड फ्लोट, ठीक है। तो ये मेरे पास डेटा है और आपको पता है कि ईयर मेरे पास मल्टीपल ईयर्स मौजूद है, ठीक है, दो उन्नीस सौ साठ से लेकर दो हज़ार तेईस। अब देखिएगा यहाँ पे फिगर मैंने बनाई है पी एक्स डॉट चोरो या कोलो कोरोप्लेथ इसे बोला जाता है, ठीक है, कोरोप्लेथ इसे आप कह सकते हैं सिंपली। और डीएफ हमने डेटा दिया, लोकेशंस हमने दे दी कंट्री के नाम की, ठीक है, और लोकेशन मोड हमने कंट्री नेम्स दे दिया। अक्सर औकात आपको लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड भी देना पड़ता है, अक्सर औकात आपको डिफरेंट किस्म की आईएसओ ऑब्जर्वेशंस लिखनी पड़ती हैं, या जैसे आप से फॉर एग्जांपल पी के आई एन इस तरह के कोड भी यूज़ करते हैं, क्योंकि यहाँ पे हम कंप्लीट कंट्री नेम यूज़ कर रहे हैं, इस वजह से मैं लोकेशन मोड को कंट्री नेम कर रहा हूँ। अगर मैं आईएसओ यूज़ करता तो मुझे ये वाले कॉलम देने पड़ने थे, I N, P K, B D, L K, ये कोड्स हैं कंट्री के, ठीक है। क्योंकि मैंने आईएसओ नहीं यूज़ किया तो मैंने क्या किया, कंट्री नेम कंप्लीट यूज़ किया, होवर कंट्री नेम, इसका मतलब जब मैं प्लॉट के ऊपर होवर करूँगा तो वो कंट्री नेम मेरे सामने आ जाएगा। कलर कंटिन्यूस स्केल हमने दे दिया, सिक्वेंशियल प्लाज्मा हमने पैलेट दिया है इसकी, टाइटल इसका है टोटल पॉपुलेशन इन 2023 एंड लेबल्स है टोटल पॉपुलेशन एंड उसका टोटल पॉपुलेशन आ जाएगा। अब मैंने यहाँ पे बोला है 2023 की population, but can you see any idea here कि कहाँ पे हमारे पास ईयर का कॉलम जो है वो 2023 को मैनेज कर रहा है? नो ना। सो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे ईयर लगाना पड़ेगा एंड इसको इस तरीके से करके डीएफ के अंदर DF year equal to equal to 2023। अब समझ आ गई बात की? सिलेक्शन, लेट्स सी अगर काम करता है ठीक है, वरना we will see the errors. Error आ गई हमारे पास, तो वो क्या है, अबव एक्सपेक्शन, ये जो ईयर है ये हमारे पास, मुझे पता है क्या गलती है, एंड फ़ौरन से मेरी जो सुइया पहुंच गई थी वहाँ पे, कैपिटल वाई के साथ है, ठीक है, कैपिटल वाई के साथ है, मैंने स्मॉलर के साथ लिखा। ये रहा जी प्लॉट, ये देखिएगा, India, Pakistan, Algeria, United States, Canada, Greenland. So इस तरीके से आप इसको प्लॉट को बना सकते हैं, जूम इन भी कर सकते हैं, जूम आउट भी कर सकते हैं, और ये इंटरेक्टिव प्लॉट आपके सामने है। मैंने टोटल पॉपुलेशन शो की है and of course you will see कि जहाँ पे इंडिया और चाइना वहाँ पे कलर्स डिफरेंट हैं। And you might be thinking कि प्लाज्मा की बजाय हम और क्या दे सकते हैं। यहाँ पे आप हैशटैग लगाएंगे ना, ये विरिडिस की जो है ये बेसिकली एक अच्छी कलर पैलेट है। लेट्स सी ये हमारे पास कैसे काम करती है। ये हमारे पास कलर पैलेट आ गई है। अब ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि इनके जो स्केल है ना 2 बिलियन से ऊपर, वो बहुत ज़्यादा है। अब टोटल पॉपुलेशन हमारे पास अगर देखी जाए एक कंट्री की, ये हमारे पास one point four, one, one point four billion है, ये हमारे पास कितनी है इंडिया की, 1.42, ठीक है। सो यूजुअली हमारी जो मैक्सिमम लिमिट है that should be around 1.5। Scale हमें क्या दे रहा है, 8 बिलियन। समझ आई बात की? So how can we actually scale down the total population limit, ठीक है। सो हमें क्या करना है अब इसी के अंदर स्केल, या मैं इसको कह देता हूँ स्केल डाउन।
the हमने कलर कॉन्टिन्यूस दिया वहाँ पे, कलर दे दिया टोटल पॉपुलेशन, स्केल, या मैं इसको कह देता हूँ limit the axis for total population, ये हमें करनी पड़ेगी। और उसके लिए हम क्या करते हैं, फिगर डॉट अपडेट जियोस, यहाँ पे ये बोल रहा है प्रोजेक्शन टाइप इसकी ऑर्थोग्राफिक कर दें। लेट्स सी इससे क्या होता है। ये तो घुमा दिया ना इसने, ऑर्थोग्राफिक तो ये हो गया, क्लोरोपैथ की बजाय हमने ऑर्थोग्राफिक कर दिया। This is not like that. तो हमें इसका एक्सिस चेंज करना है। I would just to limit the scale कर देते हैं। कलर बार है, टोटल पॉपुलेशन है हमारे पास one point ten raised to power eight है, tick one million, ten million, hundred million, one billion and ten billion. हम टेन बिलियन का इससे रिमूव कर देते हैं, यहाँ से इसको भी रिमूव कर देते हैं टेन बिलियन को। लेट्स सी अब क्या होता है। Now we have hundred million, one million. अच्छा, कलर बार पे अभी भी मौजूद है but it didn't update the axis. Colour bar है डिक्शनरी, टोटल वैल्यू ये है, टिक वैल्यूज़ हमारे पास ये हैं, टिक एक्सिस हमारे पास ये हैं। So we need to reduce down. मैं इसको सारे कोड को कॉपी करता हूँ। Easiest solution is to go ChatGPT. यहाँ पे मैं पेस्ट करता हूँ code, please scale the limit of total population here. I would like to see only 1.5 billion as maximum scale. Let's see. मैं सिर्फ वो कोड देखना चाहता हूँ ये क्या करता है। सो, यहाँ पे हमारे पास टोटल पॉपुलेशन आ गई, वेरिडिस हमारे पास कलर है, डिक्शनरी उसने दी है 1.5 बिलियन हमारे पास यहाँ पे टिक वैल्यू है, टिक टेक्स्ट है, एंड ये है कलर एक्सेस डॉट, ये है जी लिमिट जो हमें ऐड करनी है। So I will just copy this code, बाकी ठीक है। यहाँ पे वापस जाते हैं और इस जगह पे वो कोड मैं ऐड कर देता हूँ। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 1.5 हमारा मैक्सिमम है और यहाँ पे भी मैक्सिमम हो गया। आई एम होपफुल कि अब चेंज हो जाएगा। And here we go, now you can see the change. ठीक है, वो चेंज क्या है, अब आपको यूनाइटेड स्टेट्स की 334 जो मिलियन की पॉपुलेशन वो भी नज़र आ रही है, बाकी भी आ रही है, so on and so forth. अब अगर आप चाहते हैं 1.5 ई की पावर 9 से इसको आप 0.5 भी कर सकते हैं, यानी कि हाफ अ बिलियन जिसकी होती है। सो यहाँ पे भी 0.5 कर सकते हैं, uh, 1.5 into this one. Uh, I, I won't change this text value just to see कि चेंज कहाँ पे आती है। Now you can see different colors, right? So सिर्फ आपने लिमिट डाउन करना है क्योंकि दो ऐसे आउटलायर्स हैं इंडिया एंड चाइना जिसकी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है।
बहुत ही ज़्यादा पॉपुलेशन है जिसकी वजह से बाकियों का कलर इम्पैक्ट हो रहा है। So this is one thing. Second ये होती है कि आप कलर रैंप खुद से डिसाइड कर लें, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक एक कलर डालना है, फिर आगे दूसरा डालना है। अच्छा, ये तो होगी एक चीज़। दूसरी चीज़, इसी पॉपुलेशन के ऊपर अगर मैं यहाँ पे सेम कोड को पेस्ट करता हूँ, सेम कोड को मैंने पेस्ट किया और मैं यहाँ से भी ये जो मेरा कोड है इसे भी मैं पेस्ट करता हूँ ताकि एक कोड हमारा बन जाए शुरू से एंड तक। एंड यहाँ पे मैं तीसरी लाइब्रेरी जो Plotly है उसको भी ऐड कर देता हूँ, import Plotly express, import W B data and import date and time, date time, date time. ये हमारे कुछ लाइब्रेरीज हैं जिन्हें हम यूज़ करते हैं। और यहाँ पे अब मैं इसको कमेंट आउट करता हूँ, ये मुझे डेटा देगा इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका एंड अफगानिस्तान का। And then I will plot the data only for 2023 यहाँ से यहाँ तक, और इसको मैं यहाँ से कमेंट आउट करता हूँ जस्ट फॉर द सेक, क्योंकि हमारे पास स्केल जो है वो डाउन हो गया। एंड लेट्स सी, ये हमारे पास डेटा आ रहा है। अब अगर आप गौर करें, sorry there is something wrong, हमने ये कंट्री को भी यहाँ से कमेंट आउट करना था, and that is, this is country date here, ये वाला इंडिकेटर के अंदर, सो इस वजह से ये फ़र्क नहीं था पड़ा। And now you can see the change. हमारे पास सिर्फ और सिर्फ उन कंट्रीज़ की पॉपुलेशन आ रही है, ये लें, ठीक है। So this is how you can also play with the population अपने रीजन के अंदर कि कितनी किसकी पॉपुलेशन है, and you can see exact population when you hover over the things, ठीक है। अब ये स्केल डाउन करने की हमें ज़रूरत ही नहीं है because we can see clear differences between different countries, and of course Pakistan की ज़्यादा है, फिर अफगानिस्तान भी है हमारे पास, श्रीलंका भी और बाकी भी है। तो ये सिर्फ टोटल पॉपुलेशन थी। अब यहाँ पे देखिएगा, अगर मैं <clears throat> इस चीज़ को यहाँ से मैं बंद करता हूँ और यहाँ पे भी फिगर डॉट अपडेट लेआउट करने के बाद हम यहाँ पे एक नई चीज़ ऐड कर देते हैं, टाइप ऐड कर देते हैं। क्लोरोपैथ है हमारे पास, क्लोरोपैथ है, सॉरी यहाँ पे, बल्कि इसकी बजाय हम यहीं पे डायरेक्टली चले जाते हैं एंड यहाँ पे है पी एक्स दिस वन, इसको कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद मैं थोड़ा सा नीचे आके यहाँ पे पेस्ट करता हूँ एंड यहाँ पे देखते हैं हमारे पास क्या चेंज आ सकती है। एक तो था हमारे पास जो मैप की टाइप है, दिस इज़ क्लोरोप्लेथ। अब इसके अलावा और कौन सी हैं? अगर मैं डायरेक्टली जाऊँ Plotly पे, Plotly maps in Python, तो यहाँ पे maps इन Plotly, यहाँ पे मल्टीपल टाइप्स हैं आपके पास, ठीक है। सो अगर आप गौर करें या ये सारे के सारे प्लॉट्स आप इस पे बना सकते हैं, आप स्पेसिफिक बेस भी दे सकते हैं, आप पॉपुलेशन भी दे सकते हैं, डैश के साथ डैशबोर्ड्स भी बना सकते हैं। ये क्लोरोपैथ जो मैप है, choropleth मैप, वो बना रहे हैं आप। इसके अलावा आपके पास गोल जो हमने मैप पहले बनाया था जो ऑर्थोनोग्राफिक होता है वो भी आप बना सकते हैं, and there are other maps as well. So you can actually take the sub map here और यहाँ से इस तरीके से डैशबोर्ड भी आप डेवलप कर सकते हैं कि आपका डैशबोर्ड कैसे कलर चेंज करता है। अगर आपके पास जीडीपी है, फिर पॉपुलेशन है और बाकी हैं, उनको आप ऐसे बटन्स भी दे सकते हैं। And then you can do multiple things here. लेकिन जो मेरा फेवरेट है वो यही है, क्योंकि ज़्यादातर मैं इसी को यूज़ करता हूँ और इसी मैप के थ्रू अपना काम जो है वो हम कर लेते हैं। सो अब आप जियो मैपिंग कर सकते हैं ईजिली यूजिंग Plotly. इसके अंदर फर्दर अगर आपने कुछ करना है तो you can also do that. जैसे मैंने यहाँ पे इसको लिखता हूँ और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ update the plot type to orthographic projection type, sorry yes projection type orthographic हो गई है। यहाँ पे आपके पास पूरा एक गोल ग्लोब आ गया। आप इसको जूम इन भी कर सकते हैं, जूम आउट भी कर सकते हैं और यहाँ से आप इसको देख सकते हैं कि कहाँ पे आपकी पॉपुलेशन का जो सीन आ रहा है। इसके अलावा प्रोजेक्शन टाइप जो है आप और भी चेंज कर सकते हैं। सो, ये है नेचुरल अर्थ, फिर आपके पास ये सारी की सारी जो है प्रोजेक्शन टाइप है, ठीक है। सो आप कोई भी रख सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये मैं नेचुरल अर्थ रखता हूँ, कॉपी करता हूँ, यहाँ पे इसको पेस्ट करता हूँ, लेट्स सी, ये नेचुरल अर्थ है, ठीक है। Of course it's not flat, लेकिन आप देख सकते हैं कि चेंज हो रही है चीज़ें। यहाँ पे मैं सिर्फ प्रोजेक्शन टाइप चेंज कर रहा हूँ। सो, आप डेटा को कैसे शो करवाते हैं, दैट इज़ कॉल्ड प्रोजेक्शन, ये लें, ठीक है। And there are many other types like, so जो geospatial mapping करते हैं they have develop these types. Plotly ने सिर्फ इसको इम्प्लीमेंट किया। सो geospatial mapping वाले इसको डिफरेंट तरीकों से देखते हैं, राइट जी। तो ये तो हमने सिर्फ पॉपुलेशन को ड्रॉ किया है, आप और भी काम कर सकते हैं, आप जीडीपी को ड्रॉ कर सकते हैं। अब आपके पास एक तरीका आ गया ना, कोड आपके पास मौजूद है, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ इंडिकेटर आपने चेंज करना है। ये था टोटल पॉपुलेशन का। अब मैं यहाँ पे लिखता हूँ से फॉर एग्जांपल जीडीपी पर कैपिटा, ये भी हमारे पास एक इंडिकेटर है, ठीक है। जीडीपी पर कैपिटा को भी देख सकते हैं एंड लेट्स सी हमारा डेटा हमें क्या कहता है। हम जब जीडीपी पर कैपिटा वाला डेटा यहाँ पे लेके आते हैं, मैं इसको कॉपी करता हूँ, कॉपी करके पिछले वाले को अंडू कर देता हूँ ताकि पीछे वाला सीन जो है वो ख़राब ना हो। मैं यहाँ पे नीचे आता हूँ, इसको पेस्ट करता हूँ, ये हमारे पास जीडीपी पर कैपिटा आ गई पाँच कंट्रीज़ की, ठीक है। मैं ज़्यादा नहीं डेटा लेता, मैं इसको रन करता हूँ एंड लेट्स सी, ये देखें जीडीपी पर कैपिटा, सही है, ये कॉलम आ गया हमारे पास। जीडीपी पर कैपिटा भी मैं यहाँ पे लेके आ सकता हूँ। इसके अलावा अगर आप कॉमा लगा के यहाँ पे कुछ भी करना चाहते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल नेट माइग्रेशन भी है, या आप यहाँ पे लिख देते हैं नेट माइग्रेशन, तो उसके लिए जो हमारे पास कोड था वो भी आ जाएगा। If Copilot helps us, and here we go. So let's see, ले जनाब, net migration, GDP per capita and बाकी भी आ गया। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे इसकी फिगर बनाते हैं इसी चीज़ की, और मैं यही कोड कॉपी करूँगा because it's easier to make. Copy, यहाँ पे करता हूँ पेस्ट। ये वही चीज़ है, डीएफ है, ईयर हमने मेंशन कर दिया, कंट्री नेम्स आ गए, टोटल पॉपुलेशन कलर हमने दिया। इसकी बजाय हम क्या कर सकते हैं, दूसरे कॉलम्स के नेम दे देंगे। जो यहाँ पे नेम आ रहे हैं जीडीपी पर कैपिटा, मैं यहाँ पे लिखता हूँ GDP per capita, and यहाँ पे लेबल्स जो हैं ये भी हमने चेंज करना है, G D D P per capita, और यहाँ पे मैं इसको जीडीपी पर कैपिटा कह देता हूँ, ठीक है। एंड लेट्स सी हमारे पास प्लॉट कैसा बनता है इसका। एंड here we go, आपके पास जीडीपी पर कैपिटा है। Of course you need to mention the unit as well, क्योंकि जीडीपी पर कैपिटा जब मैंने लिखा है यहाँ पे, if there there is some unit, तो मैं यहीं पे ब्रैकेट लगा के उसका यूनिट लिख दूंगा, ठीक है। So that's what I can do, लेकिन of course it's it's totally up to you आप किस तरीके से इसको मैनेज uh, करते हैं। सो यहाँ से यहाँ पे करंट यूएस डॉलर है, सो मैं इसको लिख देता हूँ। So this is how you can manage the units, ठीक है। सो ये आपके पास चार कंट्रीज़, पांच कंट्रीज़ का जीडीपी पर कैपिटा आ गया। And now the thing is, मैं इसी को कॉपी करता हूँ, पूरे वर्ल्ड का जीडीपी पर कैपिटा 2023 का यहाँ पे हम ड्रॉ करते हैं। एंड सिंपल इज़ दैट, मैंने यहाँ से कंट्री को स्टॉप लगाना है, यहाँ से कंट्रीज़ को इंडिकेटर में से निकालना है, and that's it, enter. It will take some time to fetch the data and then show the data, and here we have GDP per capita. And you can actually see कहाँ पे कौन से कंट्रीज़ जो हैं वो अमीर हैं, कौन से ठीक हैं, एंड कहाँ पे कलर्स क्या चल रहे हैं। ऑफ कोर्स यूएसए की जो इकोनॉमी है वो स्ट्रांग है। यहाँ पे जीडीपी पर कैपिटा अगर आप देखें तो यहाँ पे यूरोप के डिफरेंट कंट्रीज़ जो हैं वो भी ठीक हैं, क्या ख्याल है। और यहाँ पे चेक करें तो बाकी भी ऐसे ही है। और इस जगह पे अगर हम आएँ तो यहाँ पे चाइना भी ठीक जा रहा है, और अगर यहाँ पे आएँ हम तो ऑस्ट्रेलिया भी कुछ ठीक है। ये पर कैपिटा के बेस पे जीडीपी है, तो इसको आप डिफरेंट जो कॉलम्स हैं उनको आप ऐसे ड्रॉ भी कर सकते हैं। यहाँ पे मैं सिर्फ और सिर्फ ऑर्थोग्राफिक है, not orthographic, I was using the wrong name, orthographic है, ये वाला प्लॉट बनाता हूँ। यहाँ से आप पूरे का पूरा ग्लोब इस तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ से फ़ायदा क्या है आपको, अगर आपने इसी के अंदर लेट्स सी, मैं इसे कॉपी करता हूँ, I am just giving you an idea, maybe it will worth worth using it. और यहाँ पे ऑर्थोनो ऑर्थोग्राफ की बजाय मैं नेचुरल अर्थ दे देता हूँ, बल्कि इसको मैं कमेंट आउट करता हूँ फॉर नाउ। तो मेरे पास जो प्लॉट बना है दैट इज़ दिस वन, ठीक है। हम क्या करते हैं, यहाँ पे ये जो ईयर है ना, इसको मैं निकाल देता हूँ। समझ रहे हैं ना मैं क्या करने लगा हूँ। यहाँ पे देते हैं एनिमेशन फ्रेम ईयर का। Big thing is going to be here. Let's see अगर ये चल पड़ा। I am not sure if it will be running. ले जनाब, अब देखिएगा क्या होगा। 2023 से उन्नीस सौ तिहत्तर तिरसठ तक आ रहा है। सो मैं इसको उल्ट करता हूँ, यहाँ से मैंने डेटा को सॉर्ट कर लेना है सैम्पल के फ़ौरन बाद। यहाँ पे sort the data by year. So यहाँ पे आना चाहिए D F dot sort values by year and यहाँ पे ये अब ईयर 1960 से स्टार्ट होगा hopefully. And here we go, 1960 and 2020 तक। यहाँ पे आपके पास आएगा टोटल पॉपुलेशन। अब आपके पास एक चीज़ का अंदाज़ा आपको होगा कि टोटल पॉपुलेशन कैसे इंक्रीज़ कर रही है थ्रू द ईयर्स। तैयार हैं जी? Let's play this. Here we go. कितनी प्यारी वीडियो बन रही है, समझ रहे हैं बात को? सो ये पॉपुलेशन कैसे चेंज की है, कैसे स्विफ्ट चेंज आई है, कहाँ, सॉरी जीडीपी पर कैपिटा कैसे चेंज किया, नॉट पॉपुलेशन। आप देख सकते हैं कि कब कौन सा कंट्री अच्छा था कब नहीं था। And you can see Europe ने फ़ौरन से तरक्की नहीं ले ली उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद, उन्नीस सौ साठ के बाद। They need, they had to work very hard, ख़ासतौर पे जर्मनी का अगर आप देखेंगे। सो अगर मैं इसको जूम इन करूँ, यू कैन एक्चुअली सी कि पाकिस्तान का जीडीपी पर कैपिटा कैसा चल रहा था। ये है पाकिस्तान। अब मैं दोबारा से इसे प्ले करता हूँ, शुरू से ही नीचे रहे हैं, अल्लाह के हुक्म से ऊपर ही नहीं आने दिया। समझ रहे हैं बात को? As compare to other countries है ना, इस वजह से कलर नज़र नहीं आ रहे आपको। So what we can do now, we can also compare the same things for these five countries जो मैं आपको पहले बता रहा था, ठीक है। सो मैं ऐसे करता हूँ, इसको ऐसे कर लेता हूँ, कम अज़ कम हमें पता तो चल जाएगा ना हमारा मुकाबला जो है इर्द गिर्द वालों के साथ, हमसाए ममालिक के साथ हमारा क्या सीन चल रहा है। लेट्स सी, स्केल जो है वो बहुत ऊपर वाला भी है हमारे पास, क्योंकि श्रीलंका जो है उसका जीडीपी पर कैपिटा अच्छा खासा है, इस वजह से स्केल ऊपर है। 1960 की बात हो रही है। यहाँ पे देखिएगा, प्ले ले जनाब, चेक कर रहे हैं इंडिया में चेंज और पाकिस्तान में चेंज। अब।
हाँ जी, कुछ समझ आई चीज़ की? अब ये ऐसी चीज़ें अगर आप यूट्यूब का कंटेंट बनाने में या अपनी प्रेजेंटेशंस में या एक एनिमेशन बनाने में सेव करें तो believe me it can save a lot of time for people to understand कि uh, किस तरीके से ये जीडीपी पर कैपिटा चेंज होता है। अगर आप ऐसे कंपैरिजन दिखाएंगे एक एक तस्वीर का तो कितने साल हैं जी, चौंसठ साल हैं, and people will take a lot of time to grab this knowledge. लेकिन एक एनिमेशन आपको कुछ सेकंड्स के अंदर दिखा देती है। अब आप, अगर आपने पिछला लेक्चर सुना है ना, तो मैंने वीडियो को सेव करने का तरीका भी बताया, अगर आपको याद हो। Plotly maps के अंदर, सॉरी इसके अंदर Plotly मास्टर क्लास के एंड पे मैंने एनिमेशन को सेव करने का कल एक लेक्चर भी जो है वो आपको दिया है, अगर आपको याद हो। उसकी वीडियो हमने सेव की थी और उसकी जिफ फाइल भी सेव की थी। So if you go there you can also save this as an animation, animation और आप इसको देख सकते हैं। ये जो जितना भी हमने यहाँ पे ड्रॉ किया you can save that as a GIF file. तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ save that, save animation as GIF, simply not this one. यहाँ पे मैं वापस जाता हूँ, अपने उसी कोड को लेके आता हूँ because I have added that at the end. ये देखें, यहाँ पे मैंने ये पूरा तरीका बताया हुआ है कि किस तरीके से आप सेव कर सकते हैं इसको वीडियो के तौर पे। मैं इसको यहीं से कॉपी करता हूँ इस पूरे कोड को, यहाँ पे ला के इस पे इसको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करते हैं। मैं यहाँ पे पेस्ट करता हूँ and now you will see कि हमने क्या करना होता है। सिंपली ये एक हमारे पास कोड है, ठीक है। हमने इसके अंदर ये जो हमने फिगर बनाई है ना, ये बेसिकली इस फिगर को एनिमेट करके सेव करना है। तो मैंने यहाँ पे मूवी पाई डॉट एडिटर और ऑपरेटिंग सिस्टम ये वाली कमांड यूज़ की थी और इसको मैंने यूज़ किया था फॉर सेविंग द वीडियो। अब मैं बजाय इसके कि मैं पूरे कोड को खुद से मैनुअली करूँ, मैं इस कोड को कॉपी करता हूँ और मैं चैट जीपीटी को उसको कहता हूँ कि this is my code, I would like to save the files as M P four video and also GIF file. Here is how I did it recently. So मैं दोनों कोड्स यहाँ पे कॉपी कर देता हूँ and then ChatGPT will help me to refine the code.
Please provide me code for the map animation. ले जी। सो यहाँ पे ये मैंने इसको पूरा कॉन्टेक्स्ट दे दिया and now it will give me the code कि किस तरीके से सारे के सारा जो कोड है वो सेव होगा एंड किस तरीके से पांच कंट्रीज़ का जो डेटा है वो फ्रेम्स के अंदर सेव होके बाद में क्लिप राइट हो जाएगा एच डी वीडियो के अंदर। And this is the code. मैं यहाँ से इसे उठाता हूँ, मैं नीचे ले आता हूँ और, और यहाँ पे इसे पेस्ट करता हूँ and here we have the code. ठीक है, जो भी काम उसके अंदर है होपफुली इसके अंदर कोई गलती नहीं होगी। एंड द मेन थिंग जो इसने की है वो ये की है कि हर एक साल के एक तस्वीर को सेव किया है in one document call frames map. ठीक है, ये डायरेक्टरी है, इसके अंदर सेव हो गया। सेव होने के बाद जब वो सब कुछ सेव हो गया then it converted that into a film, और वो फिल्म जी एफ, जिफ के अंदर भी और एम पी फोर के अंदर भी सेव हुई है। मैंने एच डी के अंदर भी की है। If you don't want to do it in H D it's up to you, लेकिन this is how you can save. और मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक ज़ीरो फाइव के नाम से, ज़ीरो फाइव के नाम से, not this one, right click, new folder, zero five, और यहाँ पे मैं इसको कह देता हूँ मैप, maps एनिमेशन। सो इसको मैं कॉपी करता हूँ, ज़ीरो फाइव maps एनिमेशन, एंड यहाँ पे जब मैंने आउटपुट डालनी है सो इसके अंदर मैं इस तरीके से इसको सेव करूँगा, सो ताकि मेरा जो काम है वो इस एक फोल्डर के अंदर सेव हो। अब मैं इसे रन करता हूँ, let's see, it will take some time. आपको मूवी पाई एडिटर जो है इसे इंस्टॉल करना पड़ेगा, और ये वाला मूवी पाई Python के ये सॉफ्ट, अ, लाइब्रेरी है, बेसिकली फ्रेम्स को जोड़ने के लिए होती है। And now it's is working. अगर आप गौर करें यहाँ पे हमारे पास ये फ्रेम्स मैप के नाम पे फोल्डर है, ये सारे फ्रेम सेव हो रहे हैं। फ्रेम्स का मतलब हर एक इमेज फॉर लूप के साथ सेव हो रही है। अगर आप इसको निकालेंगे तो दिस इज़ द इमेज, समझ रही बात की? सो हर साल की सेव हो रही है। चेक करें ऊपर ईयर चेंज हो रहे हैं ना, बस इसने उठा के बाद में इमेज में चेंज कर देना। लेट्स सी अब क्या मसला आया जी। हमारे पास ये इशू कर रहा है none type, type error, none type का एरर है। लेट्स सी इंटीजर टाइप जो है वो हमें ख़राब कर रही है। सो मिसिंग वैल्यूज़ हो सकती हैं इसके अंदर, जिसकी वजह से नन टाइप आती है, अगर आपको पता हो। So it will handle for the missing values and then it will save the code. मैं सारे कोड को दोबारा से कॉपी करके and let's put it here. ये एंड वाली तीन लाइनें नहीं मैं चेंज करता, बाकी चेंज करता हूँ, क्योंकि एंड वाली तीन लाइनें जो हैं वो मेरी इमेज को सेव करने के लिए हैं। लेट्स सी, मैं इसको दोबारा से रन करता हूँ। अब क्या होगा, पिछली तस्वीरें जो हैं वो, अम, रिप्लेस हो जाएंगी।
एंड आपको पता है चौंसठ साल हैं तो कितने फ्रेम्स होने चाहिए टोटल? तिरसठ। इंडेक्स ज़ीरो से स्टार्ट हो रहा है, राइट? ओके जी, now the problem is video file जो है वो नहीं राइट हुई, लेकिन जिफ फाइल हो गई है and here we have the data, ठीक है। तो ये जिफ फाइल है, आप इस पर जूम इन भी कर सकते हैं और इस तरह से दिखा सकते हैं। अगर आप चाहें तो ये बेस मैप जो बाकी है उसे रिमूव भी कर सकते हैं। बाकी जो वीडियो की फाइल है इसका इशू क्या चल रहा है, अगेन नन टाइप की एरर आ रही है, so we can remove that again. Missing values जो है ना उनका रोल है इसके अंदर, और कुछ नहीं है, बाकी एवरीथिंग इज़ परफेक्टली फाइन। तो मैं इसको दोबारा से सेव करता हूँ कोड को। बस आउटपुट अपनी स्कैटर्ड नहीं करनी वरना आपका काम ख़राब होगा। बाकी तो इमेज की सीक्वेंस ही है जो चेंज हो रही है। सो, मैं इसको दोबारा से रन करता हूँ। It will take few seconds and then we will have the video. Hopefully this time it will work fine. Yes, it is working and it stopped again. So missing value का अभी भी चक्कर आ रहा है, must be a real number not a none type. इस कोड में प्रॉब्लम है, जिफ हमारे पास हो रही है। So we will see it afterwards, क्योंकि, um, अभी के लिए we have to move further. यहाँ पे एनिमेशन जो है हमारे पास आ चुकी है GIF, so we can save it. अब एक और चीज़ हम कर सकते हैं, यहीं पे हमने जो काम किया था इसको स्टॉप करते हैं और कंट्री को भी स्टॉप कर देते हैं इंडिकेटर में, ये वाला, and then we will see कि हमारे पास पूरी दुनिया का मैप एनिमेट होके आता है कि नहीं जीडीपी का पर कैपिटा। सो मैं इसको रन करता हूँ, फ्यू सेकंड्स के लिए वेट करेंगे क्योंकि ये अच्छी खासी स्पीड लेता है। इमेजेस मल्टीपल बन रही हैं, कहाँ पे एक दफ़ा Plotly चलनी है, यहाँ पे कई दफ़ा चल रही है। अब ये जो काम हो रहा है ना सेव का क्लाइडो इंजन के थ्रू, आपने देखा है कि यहाँ पे सारी की सारी पीएनजी में सेव हो रही है। अगर इसका मैं स्केल साइज़ बढ़ा दूंगा ना, यहाँ से टू या थ्री कर दूंगा, ये मोस्ट एचडी मतलब जो बहुत हाई क्वालिटी वीडियो है उसके अंदर कन्वर्ट हो जाएगी। सो हमारे पास ये चल पड़ा है and here we have animated image for the whole every country, ठीक है। और स्केल भी मूव कर रहा है अगर आप गौर करें बेस्ड ऑन द ईयर।
ठीक हो गया। And this is actually a GIF file. आप इसे उठा के ना इसी तरीके से आप इसे पोस्ट कर सकते हैं अपने सोशल मीडिया हैंडल्स पे, व्हाट्सएप स्टेटस लगा सकते हैं and do multiple things. This is how you should work as a data analyst, क्योंकि आपके पास डेटा है, आपके पास स्किल है, इसको शो करवाएं, लोगों को बताएं कि मुझे ये काम आता है, and try to produce these kind of things and upload on different social media handles ताकि लोगों को पता चले कि you are good in data visualization. Static plot बनाना बहुत बड़ी बात है, प्लॉट को मैप में कन्वर्ट करना उससे बड़ी बात है, मैप पे डेटा को शो कराना वो भी उससे एडवांस लेवल है, एक मैप को पाँच साल के लिए शो करवाना वो उससे बड़ी बात है। आप चौंसठ सालों का डेटा विद इन फाइव सेकेंड डाल रहे हैं। Just imagine, you just need to write, if you want to have a glimpse of GDP per capita around the world from 1960 to 2023, here you go in 5 seconds. Boom. So the thing is there out. I mean, it's up to you आप कैसे काम करते हैं, लेकिन this is how you can create multiple impacts. यहाँ तक समझ आ गई? If you have any question, write down in the chat or comment section, then I will answer.